तो चलिए स्टूडेंट्स बात कर लेते हैं physical properties of carboxylic acids की। फिजिकल प्रॉपर्टीज में यदि सबसे पहली बात करें हम कलर वगैरह की, तो जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं बच्चे वो कलरलेस होते हैं। क्या होते हैं? कलरलेस। अप टू जो थ्री कार्बन एटम के कार्बोक्सिलिक एसिड है, मतलब कार्बन एटम जिसमें एक है टोटल कार्बन, जिसमें दो हैं और जिसमें तीन है carbon atom, means methanoic acid, ethanoic acid और प्रोपेनोइक एसिड, इनकी पंजेंट स्मेल होती है, मतलब तीखी गंध होती है इनकी। कैसी होती है? तीखी गंध, पंजेंट स्मेल। जो बचे हुए कार्बन कार्बोक्सिलिक एसिड है, मतलब तीन कार्बन से ज्यादा वाले कार्बोक्सिलिक एसिड, उनकी भी स्मेल अनप्लीजेंट होती है, मतलब अच्छी नहीं होती, सूंघने में आपको अच्छी नहीं लगने वाली, प्लीजेंट स्मेल नहीं होती है, ठीक है। और क्या होते हैं हमारे पास? कलरलेस। दूसरी बात, कार्बोक्सिलिक एसिड जनरली क्या होते हैं? लिक्विड स्टेट में आपको मिलेंगे। किस स्टेट में मिलते हैं? लिक्विड स्टेट में। लेकिन कार्बन टेन मतलब दस कार्बन से ज्यादा वाले जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं वो जनरली आपको वैक्सी सॉलिड्स की फॉर्म में मिलेंगे। किस फॉर्म में मिलने वाले हैं? चिपचिपे वैक्सी सॉलिड, जैसे वैक्स होती है ना, उस तरह का सॉलिड की फॉर्म में ये मिलेंगे। तो ये तो रही कलर की, पंजेंट स्मेल की बात, इससे तो कोई पूछने वाला है नहीं, कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहाँ से। तो नेक्स्ट यदि हम बात करें बच्चे सोल्यूबिलिटी की, किसकी बात करते हैं? सोल्यूबिलिटी, मतलब पानी में घुलनशीलता। तो हाँ, कार्बोक्सिलिक एसिड वाटर में सोल्यूबल होते हैं, पानी में सोल्यूबल होते हैं कौन? कार्बोक्सिलिक एसिड। लेकिन कार्बन नंबर चार तक जो है, कार्बन नंबर वन, टू और थ्री और चार वाले जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो ज्यादा सोल्यूबल होते हैं पानी में, मतलब हाईली सोल्यूबल होते हैं। But after carbon number four जो सोल्यूबिलिटी है वो लगातार डिक्रीज करती जाती है, और आफ्टर कार्बन नंबर टेन की बात करूं तो सोल्यूबिलिटी लगभग नेग्लिजिबल, मतलब जीरो हो जाती है। तो कार्बन चार नंबर तक वो क्या होते हैं पानी में? हाईली सोल्यूबल होते हैं। क्यों होते हैं, रीजन क्या है? क्योंकि जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं C double bond O O H, वो पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं। देखिए यहां पर डेल्टा नेगेटिव चार्ज है, यहां पर डेल्टा पॉजिटिव, तो कौन सा बॉन्ड बन जाता है बच्चे पानी के साथ? हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है। Due to this hydrogen bonding वो पानी में क्या हो जाते हैं हमारे पास? सोल्यूबल होते हैं, they are soluble in water. अच्छी बात है भाई, सोल्यूबिलिटी होने के बाद यदि बात करें बॉइलिंग पॉइंट्स की, किसकी बात करते हैं बच्चे? बॉइलिंग पॉइंट्स की। तो जो कार्बोक्सिलिक एसिड का बॉइलिंग पॉइंट होता है वो बहुत ज्यादा हाई होता है। हाई होने का रीजन इसके पीछे हम बाद में बात करेंगे, उसे देख लेते हैं। यदि कंपेरेबल मास है, कंपेरेबल मास, मतलब लगभग इक्वल मास के आपके पास हाइड्रोकार्बन है, मान लो क्या है हाइड्रोकार्बन, और आपके पास एल्डिहाइड है, और आपके पास कीटोन है, और आपके पास अल्कोहल है, और आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड है। कंपेरेबल मास होना चाहिए, लगभग इक्वल सा मास। तो उनमें से बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा, तो ये आपको इंपॉर्टेंट ट्रेंड है या ऑर्डर है, ध्यान में रखना है। तो सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट होता है बच्चे हाइड्रोकार्बन्स का। किसका होता है? हाइड्रोकार्बन्स का। उससे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट आपको मिलेगा यहां पर एल्डिहाइड का, उससे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट मिलेगा आपको कीटोन का, उससे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट मिलेगा आपको अल्कोहल का, और सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट मिलेगा आपको कार्बोक्सिलिक एसिड का। ये ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है भाई बच्चे, इसमें बड़े पजल होते हैं तो इसको याद कर लीजिए। सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा? हाइड्रोकार्बन्स, मतलब कार्बन की चेन है सिंपल उनमें उनका। उससे ज्यादा एल्डिहाइड का, क्योंकि पोलर नेचर आ जाता है ना एल्डिहाइड में, C double bond O H, यहाँ डेल्टा पॉजिटिव चार्ज, यहाँ delta negative charge, polar nature आने से अट्रैक्शन ज्यादा हो जाती है और बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। कीटोन में पोलैरिटी और भी ज्यादा हो जाती है, तो इसलिए बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। अल्कोहल में बच्चे हाइड्रोजन बॉन्डिंग के चांस आ जाते हैं, देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के चांस आ जाते हैं जिससे बॉइलिंग पॉइंट और बढ़ जाता है। लेकिन कार्बोक्सिलिक एसिड में तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। कार्बोक्सिलिक एसिड की यदि मैं बात करूं, देखिए मान लीजिए ये C H three C double bond O कहां जाएगा भाई, C double bond O O H है, और एक और कार्बोक्सिलिक एसिड लो आप, C H three then C double bond O O H, ठीक है। इस सी डबल बॉन्ड ओ को भी मैं नीचे बुला लूं, तो बोले यहां पर भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग, यहां पर भी क्या हो जाएगी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने के कारण जो जनरली कार्बोक्सिलिक एसिड है वो डाइमर स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं। किसमें? डाइमर। डाई का मतलब होता है बच्चे दो, मर का मतलब होता है बच्चे यूनिट, मतलब उनकी दो यूनिट आपस में जुड़ जाती है। देखो एक यूनिट तो ये रही और एक यूनिट ये रही, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने से ये क्या बना लेते हैं, डाइमर बना लेते हैं। तो कार्बोक्सिलिक एसिड के बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है हमारे पास कि हाइड्रोकार्बन का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, उनसे ज्यादा एल्डिहाइड, उनसे ज्यादा कीटोन, कीटोन से ज्यादा अल्कोहल, अल्कोहल से ज्यादा कार्बोक्सिलिक एसिड। लेकिन किन का? कंपेरेबल मास जिनका है, मतलब लगभग जिनका एटॉमिक मास क्या है, सिमिलर है। तो इतनी ही करनी है आपको, फिजिकल प्रॉपर्टी से ज्यादा आपसे कहीं पर भी कोई भी question physical properties of carboxylic acid में से नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स अब प्रोसीड करते हैं chemical properties of carboxylic acids.
तो चलिए स्टूडेंट्स प्रोसीड करते हैं chemical properties of carboxylic acid. क्या है हमारे पास chemical properties of carboxylic acid COH। उससे पहले भाई कार्बोक्सिलिक एसिड के ग्रुप को एक बार देख लेते हैं, थोड़ा सा इसको जान लेते हैं। सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ एच हमारे पास है इस तरह से। इस ऑक्सीजन के पास क्या प्रेजेंट है बच्चे? लोन पेयर प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? Lone pair. तो क्या होता है जब ये ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के साथ ये बॉन्ड तोड़ देती है, क्योंकि ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो देखिए किस तरह से ये बॉन्ड टूटेगा, इसका नेचर आपको समझना जरूरी है। तो ये डबल बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा ऊपर की तरफ पहले तो, तो क्या बन जाएगा बच्चे यहाँ पर सी ओ पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और यहाँ आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन पे है लोन पेयर और यहाँ पर है एच। इस पॉजिटिव चार्ज को खत्म करने के लिए लोन पेयर अपनी बलि दे देता है और बलि देने के बाद क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए सी ओ पे नेगेटिव, यहाँ आ जाएगा डबल बॉन्ड और ओ एच और ऑक्सीजन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। इस ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आने के बाद इस हाइड्रोजन को अपनी बलि देनी पड़ती है और ये बॉन्ड टूट जाता है और फाइनली क्या बन जाता है यहाँ पर C O negative double bond O, carboxylate ion बन जाता है। क्या बन जाता है बच्चे? कार्बोक्सिलेट आयन। और ये कार्बोक्सिलेट आयन रेजोनेंस स्टेबलाइज होता है बच्चे। क्या होता है? रेजोनेंस स्टेबलाइज होता है। कैसे भाई रेजोनेंस? देखो ये यहां गया, ये यहां गया, तो अगली स्ट्रक्चर क्या हो जाएगी? C double bond O, O पे नेगेटिव, फिर ये यहां जाएगा, ये ऊपर जाएगा, आपस में खेलते रहेंगे। तो इसका मतलब जो एक कार्बोक्सिलेट आयन बनेगा, this ion is resonance stabilised. क्या है? रेजोनेंस स्टेबलाइज। ये है पहली बात, ठीक। लेकिन यहां पर एक और बात हो सकती है कि जब आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ है और यहां से ये जो ओ एच है ये बाहर भाग सकता है बच्चे, कहां भाग सकता है? यहां से ओ एच बाहर, ठीक है। जब ये ओ एच यहां से बाहर जाएगा तो आप ध्यान से समझ लीजिए, आपको ये बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा, नहीं तोड़ना पड़ेगा? बिल्कुल तोड़ना पड़ेगा। तो इसका मतलब यहां से हम ये सीखे कि जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं जब वो अपनी केमिकल रिएक्शन शो करते हैं तो वो दो तरह की केमिकल रिएक्शन शो करते हैं। सुनिए कौन सी कौन सी। एक तो केमिकल रिएक्शन वो जिसमें ओ और एच के बीच का बॉन्ड टूटेगा। देखो ओ और एच के बीच का बॉन्ड टूटेगा, पहली केमिकल रिएक्शन मैं इनको ले देता हूं ए नाम। ए का मतलब पहली केमिकल रिएक्शन जिसमें ओ और एच के बीच का बॉन्ड टूटेगा।
और दूसरी केमिकल रिएक्शन वो शो करते हैं जहां पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है, ये बी टाइप रिएक्शन होंगी। तो कार्बोक्सिलिक एसिड कितने तरह की रिएक्शन शो करेंगे हमारे पास? दो तरह की। पहली रिएक्शन जहां पर ऑक्सीजन और H मतलब हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा। सेकंड रिएक्शन जहां कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा। तो वो किस तरह से ये केमिकल रिएक्शन शो करने वाले हैं, तो चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं बारी बारी उन केमिकल रिएक्शंस को। मैं आपको रट्टा नहीं मरवाऊंगा कि ये इसके साथ ये रिएक्शन शो करेगा, यहां से ये बॉन्ड टूटेगा, ये आप अपने आप पता कर पाएंगे कि अब यहां पर ये बॉन्ड ब्रेक होगा, अब यहां पर ये बॉन्ड ब्रेक होने वाला है। तो लेट अस सी, बढ़ते हैं सबसे पहली केमिकल रिएक्शन की तरफ, और वो है बच्चे हमारे पास, सुन लीजिए वो क्या है, वो है acidic nature of carboxylic acid. Acidic nature, जो भाई कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं उनका एसिडिक नेचर होता है, मींस वो आसानी से आपको H प्लस आयंस दे देंगे। क्या दे देंगे आसानी से आपको? H प्लस आयंस। इसके पीछे का रीजन क्या है कि वो आसानी से आपको H प्लस आयन दे देंगे, वो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए C H three C O O H है, आप यहां से H प्लस आयन हटा दो एक बार, तो क्या बच जाएगा आपके पास? C H three C O O पे नेगेटिव आ जाएगा। देखिए O पे नेगेटिव आ गया और H प्लस आयन क्या हो गया, हट गया है। क्या हो गया? H प्लस आयन हट गया है। तो क्यों दे दिया इन्होंने जल्दी से H प्लस आयन? क्योंकि ये जो कार्बोक्सिलेट आयन है ना, ये कार्बोक्सिलेट आयन ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है। देखिए ये यहां आएगा और ये कहां जाएगा, ऊपर। तो इसके कारण ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है, मतलब इसमें स्टेबिलिटी आ गई। H प्लस देने के बाद इसमें क्या आ गई है, स्टेबिलिटी। तो ये H प्लस जल्दी देगा ना, तो जल्दी देगा तो हमारे पास ये इनका नेचर कैसा होता है, एसिडिक नेचर होता है। अगेन बेंजोइक एसिड है आपके पास, this is benzene, this is C double bond O O H, clear है। ये भी आपको H प्लस आसानी से दे देगा, तो आसानी से H प्लस देगा तो क्या बनेगा आपके पास बच्चे, C double bond O O पे नेगेटिव और H प्लस क्या हो जाएगी, रिलीज। तो ये भी तो रेजोनेंस स्टेबलाइज है, देखो ये नेगेटिव यहां और ये नेगेटिव यहां। तो due to resonance stabilization of carboxylate ion they release H plus ion. वो क्या छोड़ देते हैं, H प्लस आयन छोड़ देते हैं। And due to the release of H plus ions their acidic behaviour is shown. वहां पर कौन सा बिहेवियर शो करते हैं वो, एसिडिक बिहेवियर। भाई अभी मैं आपको यहां पर वो सब नहीं करवा रहा कि इनमें से कंपेयर करो कि कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिड है और कौन सा वीक एसिड है। हालांकि यहां से क्वेश्चन आएगा कि कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिड है कौन सा वीक एसिड है, लेकिन मैं आपको ये अभी नहीं करवा रहा, इस वीडियो के बिल्कुल लास्ट में करवाऊंगा, क्योंकि यदि मैं आपको बीच में वो करवाने लग गया तो अपना मुद्दे से भटक जाएंगे। मुद्दा कौन सा अभी हमारे दिमाग में, वो है केमिकल प्रॉपर्टीज। क्या है केमिकल प्रॉपर्टी? तो ये बात आप ध्यान में रखें कि कार्बोक्सिलिक एसिड का नेचर कैसा होता है, एसिडिक होता है। चलिए नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ यदि मैं प्रोसीड करूं बच्चे, भाई 10th क्लास में जितनी भी रिएक्शन पड़ी हुई हैं वो सारी रिएक्शन आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो पहली है बच्चे reaction with active metal, reaction with active metal like sodium, potassium, caesium, calcium, ये सारी क्या है, एक्टिव मेटल है। तो बताइए भाई, जब कार्बोक्सिलिक एसिड एक्टिव मेटल के साथ रिएक्शन करेंगे, इसके अंदर डाल दी मैंने एक्टिव मेटल Na, या कोई दूसरा कार्बोक्सिलिक एसिड ले लूं मैं C H three C H two C O O H और इसमें एक्टिव मेटल डाल दी मैंने पोटेशियम, या मैं तीसरा कार्बोक्सिलिक एसिड ले लूं मैं C H three C O O H और इसमें डाल दिया मैंने कैल्शियम, तो क्या होगा बताइए? 10वीं क्लास में पढ़ते थे भाई ये रिएक्शन, कोई काम की है बताओ? एक्टिव मेटल क्या करती है, हाइड्रोजन को धक्का मार देती है, हाइड्रोजन को हटा देती है, और हाइड्रोजन पॉप साउंड के साथ क्या हो जाएगी बच्चे, बाहर, पॉप साउंड के साथ। और यहाँ क्या बन जाएगा, एच की जगह एन लिख दो बस, तो बन गया C H three C O O N A. भाई मैं ये जल्दी जल्दी करवा रहा हूं क्योंकि 10th क्लास में पढ़ी हुई है। क्लियर है सर? क्लियर है। पोटेशियम एक्टिव मेटल है तो ये हाइड्रोजन को धक्का मारेगी कि बोलेगी भाग जा भाग जा भाग जा, तो बनेगा C H three C H two C O O K plus में एच टू गैस, कौन सी साउंड के साथ बच्चे, पॉप साउंड के साथ बाहर। यहां पर कैल्शियम हाइड्रोजन को धक्का मारेगी तो बनेगा बच्चे C H three C H two C O O calcium, लेकिन कैल्शियम की वैलेंसी 2 होती तो इसके पांव में 2 आ जाएगा और कौन सी गैस रिलीज हो जाएगी, एच टू गैस। तो यहां से हम सीख गए हैं कि जब जब active metal hydrogen carboxylic acid के साथ रिएक्ट करती हैं तो कौन सी गैस निकलती है हमारे पास, H two gas, means hydrogen gas release होती है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, सेकंड हमारे पास हम पढ़ के आए हुए हैं 10th क्लास में, reaction with metal carbonate like N A two C O three के साथ रिएक्शन या सी ए सी ओ थ्री के साथ रिएक्शन, मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्शन। तो देखें आपके पास है carboxylic acid C H three C O H, इसमें डाल दिया आपने metal carbonate N A two C O three, find out करेंगे क्या प्रोडक्ट बनेगा। आपने ले लिया carboxylic acid C H three C O H, भाई कोई भी कार्बोक्सिलिक एसिड ले लेना, मैं ज्यादातर इथेनोइक एसिड का ही यूज करूंगा। यहां पर किसका यूज करने वाला हूं मैं, ज्यादातर इथेनोइक एसिड का, ठीक है। इसमें डाल दीजिए बच्चे कैल्शियम कार्बोनेट, दूसरा फिर से ले लीजिए carboxylic acid C H three C O H, अब की बार मेटल कार्बोनेट नहीं मेटल बाई कार्बोनेट डालेंगे आप, क्या डालेंगे, मेटल बाई कार्बोनेट। मैंने डाल दिया N A H C O three, तो बताइए क्या प्रोडक्ट बनेंगे।
सोचिए सोचिए क्या प्रोडक्ट बनेगा। देखिए बहुत आसान है बच्चे, CO3 है तो क्या निकालोगे आप? CO2, आंख बंद करके बस। और यहां पर एसिड है तो क्या निकालोगे बच्चे? पानी। क्या बाहर करोगे यहां पर? पानी को बाहर करोगे। किसको बाहर करोगे? पानी को। अब सर बच क्या गया फिर? देखो ये जो Na है ना, ये इस हाइड्रोजन की जगह लग जाएगा बस। CH3COO, यहां क्या आ जाएगा? Na। मतलब क्या क्या बनेगा आपके पास? सोल्ट बनेगा, CO2 बनेगा और क्या बनेगा? पानी बनेगा। अगले में भी यही हो जाएगा। अगले में कौन सी राम कहानी है? वही है, कुछ भी तो नहीं है। CO3 है तो क्या निकलेगी बच्चे? CO2। एसिड है तो क्या निकलेगा बच्चे? पानी। और प्लस में इस H की जगह कौन लग जाएगा? कैल्शियम। तो CH3COO कैल्शियम, और इसकी वैलेंसी 2 है तो इसके पांव में क्या लिख दोगे? 2 लिख दोगे। सर बाइकार्बोनेट के साथ क्या होगा? वही सेम टू सेम जो कार्बोनेट के साथ हो रहा है बच्चे। क्या निकलेगी? CO2, प्लस में क्या निकलेगा? पानी, और H की जगह क्या लग जाएगा बच्चे? Na। तो CH3COO Na कर लेंगे। हाँ जी सर कर लेंगे भाई। मेटल कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड तो सोल्ट, CO2 और क्या बनता है? पानी। एक्टिव मेटल के साथ रिएक्शन करते हैं तो H2 गैस रिलीज हो जाती है और क्या बन जाता है? सोल्ट। बताइए यदि वो बेस के साथ रिएक्शन करें तो बच्चे, बेस के साथ यदि वो रिएक्शन करते हैं तो रिएक्शन हो जाती है बच्चे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। कौन सी हो जाएगी? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन यहां पर हो जाएगी। तो चलिए बेस हमारे पास क्या है? CH3COOH, प्लस में क्या डाल दूं मैं? NaOH। अरे भाई ये रिएक्शन भी मेरे को करवाते हुए भी शर्म आ रही है बेटा, ठीक है। एसिड देगा H, बेस देगा OH, तो पानी हो जाएगा बाहर, H की जगह लग जाएगा Na, तो बन जाएगा CH3COONa, प्लस में क्या बन जाएगा? पानी। ये क्या बना है बच्चे हमारे पास? सोल्ट। तो भाई बाकी रिएक्शन में नहीं करवा रहा, बेस के साथ क्या बनेगी? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। अब आप ध्यान से समझो इन तीनों रिएक्शन को, क्या इन तीनों रिएक्शन में कौन सा बॉन्ड ब्रेक हुआ है बताओ? ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड टूटा है या नहीं टूटा? देखो ये दोनों ऑक्सीजन तो एज इट इज है, देखो ये एज इट इज, इसका मतलब इसकी हाइड्रोजन टूट गई बाहर, ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड। यहां देखो ये दोनों ऑक्सीजन तो एज इट इज है, इसका मतलब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो गया। यहां देखो ये दोनों ऑक्सीजन तो एज इट इज है, इसका मतलब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड क्या हो गया है बच्चे? ब्रेक हो गया है। क्लियर है? अभी पीछे पढ़ा हमने एसिडिक नेचर, एसिडिक नेचर में भी तो H प्लस दे रहे थे, इसका मतलब O और H के बीच का बॉन्ड क्या हो रहा था? क्लीव हो रहा था। चलिए बढ़ते हैं कुछ और केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ। तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ, दैट इज एस्टरीफिकेशन रिएक्शन। देखिए भैया एस्टरीफिकेशन का मतलब एस्टर बनना। जब ये एस्टरीफिकेशन रिएक्शन होगी तो जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो किसके साथ रिएक्शन करेगा बच्चे? अल्कोहल के साथ। किसके साथ? अल्कोहल के साथ। तो लेट्स हैव एन एग्जांपल, आपके पास है कार्बोक्सिलिक एसिड CH3COOH, CH3COOH, this is carboxylic acid.
और इसमें ले लीजिए आप अल्कोहल ले लेता हूं मैं, ethanol C H three C H two O H in the presence of acid as a catalyst. Acid यहां पर क्या होगा बच्चे, कैटलिस्ट की फॉर्म में होगा। आप हमेशा याद रखेंगे जब जब एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन आप करवाएंगे तो देखिए OH तो लेनी पड़ेगी आपको कार्बोक्सिलिक एसिड में से, और जो H है ना वो H लेनी पड़ेगी अल्कोहल में से। तो यहां से क्या बन गया बच्चे, पानी। क्या बन गया है, पानी, मतलब एच टू ओ, ठीक है। और क्या बन जाएगा, C H three C O, C H three C O आ गया सी ओ, फिर इसको जोड़ दो O C H two C H three, तो ये जुड़ गया O C H two C H three, तो क्या बन गया बच्चे, एस्टर बन गया है। क्या बन गया यहां पर, एस्टर बन गया है। सर यहां पर ये बताइए हमें कि यहां पर इसकी एच क्यों ली हमने, इसकी ओ एच क्यों ली, क्योंकि ये सारा खेल बच्चे एच प्लस का है। किसका है ये सारा खेल, एच प्लस का। यहां पर एसिड होने के कारण, एसिड की प्रेजेंस होने के कारण ये इस जो ऑक्सीजन है इसको प्रोटोनेट कर देता है। क्या कर देता है, प्रोटोनेट। और इस ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉनों की डिमांड बढ़ जाती है, तो ये बॉन्ड ऊपर की तरफ टूट जाता है और इस कार्बन पे ये अटैक कर देता है OH, जिसके कारण यहां पर ऐसा हो रहा है। ठीक है, क्लियर है, अच्छी बात है। तो नेक्स्ट रिएक्शन लिखें इसी के अंदर, तो C H three C H two C double bond O O H, ठीक है। और कोई अल्कोहल ले लीजिए, मान लीजिए मैंने मिथेनॉल ले ली, methanol C H three O H methanol. तो बोलो क्या करना है, यहां से ओ एच को पकड़ोगे और यहां से एच को पकड़ोगे, क्लियर है। किसकी प्रेजेंस में, एच प्लस की प्रेजेंस में एस्टर बना दोगे। C H three C H two C O as it is रहेगा बच्चे, C H three C H two C O as it is रहेगा, और यहां पर लग जाएगा ओ सी एच थ्री बच्चे, क्या लग जाएगा, ओ सी एच थ्री, और प्लस में रिलीज हो जाएगा बच्चे पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, क्लियर है। किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी बच्चे, एस्टर, एस्टर की फॉर्मेशन हो जाएगी। आप बेंजोइक एसिड भी यहां पर ले सकते हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। C double bond O O H plus में C H three C H two O H, किसकी प्रेजेंस में, एच प्लस की प्रेजेंस में। यहां से ओ एच, यहां से एच, तो क्या हो जाएगा बच्चे, पानी बाहर हो जाएगा और क्या बन जाएगा आपके पास, देखिए रिंग एज इट इज रहेगी, C double bond O, that is C double bond O, O C H two C H three, O C H two C H three बन जाएगा एस्टर। और ये रिएक्शन कहलाएगी हमारे पास एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन। क्या कहलाएगी बच्चे, एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन कहलाएगी। लेकिन ये जो एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन है ये रिवर्सिबल रिएक्शन होती है। क्या होती है, रिवर्सिबल, क्योंकि जो बना हुआ एस्टर है वो दोबारा से टूट जाता है, अल्कोहल दे देता है और कार्बोक्सिलिक एसिड दे दे, दे देता है। ये हम पीछे पड़ गए थे, अभी आपको ध्यान है तो।
तो यदि आप एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन को फास्ट करवाना चाहते हैं बच्चे, फास्ट, तो फास्ट कब कब होगी एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन, मैं ये आपको बता देता हूं, ये लिख लेना अपनी नोटबुक में। यदि जो अल्कोहल है वो छोटी अल्कोहल है, देखो यहां पर तो है मिथेनॉल एक कार्बन, यहां पर है इथेनॉल दो कार्बन, तो मिथेनॉल के टाइम पे फास्ट रिएक्शन होगी as compare to ethanol. Sir ऐसा क्यों है? क्योंकि भाई मिथेनॉल का जो लोन पेयर जब यहां अटैक करने जाएगा तो मिथेनॉल के चारों तरफ भीड़ तो है नहीं, मतलब मिथेनॉल तो छोटी सी है, देखो छोटी सी है, तो वो भारी भरकम तो है नहीं, तो वो जल्दी अटैक कर देगी ना, भीड़ में से निकल के अटैक कर देगी। तो मिथेनॉल के केस में रिएक्शन क्या होगी, फास्ट होगी इथेनॉल के कंपैरिजन में, प्रोपेनॉल के कंपैरिजन में, ब्यूटेनॉल के कंपैरिजन में, पेंटेनॉल के कंपैरिजन में, ठीक है, क्लियर है। तीसरी बात, यदि कार्बोक्सिलिक एसिड में भी यहां पर लगा हुआ ग्रुप छोटा है, देखो यहां तो सिर्फ एक कार्बन लगा हुआ है, देखो सीओ के साथ एक कार्बन, लेकिन यहां कितने कार्बन लगे हुए हैं, दो, और यहां पर इतनी बड़ी रिंग लगी हुई है, तो कहां रिएक्शन फास्ट होगी, जब आप छोटे वाला कार्बोक्सिलिक एसिड लेंगे वहां पर। क्लियर है, रीजन है अटैक हो रहा है यहां पर। जैसे आप कहीं पर भाई दिया लगाने जाते हो मंदिर में, तो यदि आपका साइज छोटा सा है, आप छोटे से बच्चे हो, तो आप टांगों के बीच से निकल जाओगे ना, दिया लगा के आ जाओगे। कोई भारी भरकम है भाई, बिल्कुल मोटा ताजा आदमी है, वो तो बेचारा भीड़ में से निकल ही नहीं सकता ना। तो जितना छोटा ग्रुप, जितनी छोटी अल्कोहल, जितना छोटा कार्बोक्सिलिक एसिड होगा, उतनी ही फास्ट क्या होगी, रिएक्शन होगी। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ प्रोसीड करते हैं। ये तो थी हमारे पास क्या, एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन। आई होप आपको एस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन अच्छे से क्लियर है। नेक्स्ट रिएक्शन बढ़ लेते हैं भाई, रिएक्शन विद PCl3, PCl5, SOCl2। भाई बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, लिख लीजिए इसको। इन सबका मैं यहां पर लिख रहा हूं, इन सबका क्या काम है, PCl3, PCl5 और SOCl2, इन सबका क्या काम है, नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक में। इन सबका काम है बच्चे OH हटाना, OH हटाना और Cl लगाना, OH हटाना Cl लगाना, इनका काम है रे बच्चों। ठीक है, OH हटा देंगे, Cl लगा देंगे। हमने हेलो एल्केन और हेलो अरीन्स में भी पढ़ा था, यदि आपको ध्यान है तो बच्चे। तो देखिए, मान लीजिए आपके पास है C H three C O O H और किसी ने डाल दिया यहां पर PCl3 और बोला कि बताइए प्रोडक्ट क्या आएंगे। किसी ने बोल दिया आपके पास है C H three C H two C O O H और बोल दिया कि यह आपके पास PCl5, तो बताइए क्या प्रोडक्ट आएगा। किसी ने बोल दिया C H three C H C H three C double bond O O H S O C L two, बताइए क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो आप ध्यान से सोचिए अब क्या प्रोडक्ट बनेगा यहां पर।
Find it out which product will be formed here. करिए भाई पता इसका। तो क्या काम है PCl3 का बच्चे? OH हटा देना। क्या हटा देना बच्चे? OH हटा देना और उसकी जगह क्या लगा देना? Cl। चलिए अच्छी बात है, OH की जगह Cl लगा दीजिए बस, तो बन गया C H three C double bond O C L. OH की जगह Cl लगा दीजिए बस, बन गया C H three C H two C O C L. OH की जगह क्या लगा देंगे आप? Cl। तो क्या बन जाएगा आपके पास? C H three C H then C H three then C double bond O C L. अरे ये कौन सा प्रोडक्ट बन रहा है बता सकते हो? ई सी ओ सी एल वाले फंक्शनल ग्रुप को क्या बोलते हैं भाई? हमारे पास यहां पर बन रहा है बच्चे एसिड क्लोराइड। क्या बन रहा है? Acid chloride. तो हम बोल सकते हैं कि जब जब कार्बोक्सिलिक एसिड PCl3, PCl5, SOCl2 के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनेंगे हमारे पास? एसिड क्लोराइड बनेंगे बच्चे। क्या बनेंगे? Acid chloride. पर प्लस में यहां पर प्रोडक्ट बनेगा बच्चे एच थ्री पी ओ थ्री बनेगा। यहां पर प्रोडक्ट क्या बनेगा? H three P O three. यहां पर प्रोडक्ट बनेगा बच्चे प्लस में पी ओ सी एल थ्री। क्या बनेगा? पी ओ सी एल थ्री और प्लस में एच सी एल निकल जाएगा। और यहां पर प्लस में प्रोडक्ट क्या बनेगा भाई? एस ओ है तो एस ओ टू बनेगी शायद, और प्लस में क्या निकल जाएगा? एच सी एल। ये आप साइड प्रोडक्ट याद कर भी सकते हो और नहीं भी, कोई जरूरी भी नहीं है, लेकिन ये प्रोडक्ट जरूरी है। तो चलिए पेपर में कहीं पर आ गया आपके पास है बेंजोइक एसिड, ठीक है, इसमें किसी ने पीसीएल थ्री लिख रखा है और पीसीएल फाइव लिख रखा है और एसओसीएल टू लिख रखा है और पूछ रखा है कि प्रोडक्ट बताइए इसका क्या। इन तीनों में से कोई भी एक रिएक्टेंट लिख रखा जो इसके साथ रिएक्ट करेगा। तो आपको क्या कर देना बच्चे, यहां पर OH हटा देना है बस, सी ओ ओ एच हटा दोगे तो सी एल लग जाएगा और आंसर आ जाएगा बेंजोइल क्लोराइड। बच्चे क्या आंसर आ जाएगा? बेंजोइल क्लोराइड आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो आई होप आपको ये रिएक्शन भी क्लियर है कि जब कार्बोक्सिलिक एसिड PCl3, PCl5, SOCl2 के साथ रिएक्शन करते हैं तो उनका OH ग्रुप हट जाता है और वहां कौन सा ग्रुप लग जाता है बच्चे? Cl ग्रुप वहां पर लग जाएगा, मतलब क्लोरीन लग जाएगी। चलिए नेक्स्ट रिएक्शन बढ़ते हैं हमारे पास, reaction with ammonia. Reaction with ammonia. चल चलिए देखिए भैया अमोनिया के साथ किस तरह से रिएक्शन करेगा। इसकी इंक को मैं नीचे बुला लूं, भैया आ जाए इंक नीचे, बड़े प्यार से समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास है C H three C O O H, इसमें डाल दिया मैंने अमोनिया। क्या डाल दिया है? अमोनिया। खुद से सोचो एक बार क्या प्रोडक्ट बनेगा। Try to think yourself what will be the product here. Yes yes yes, very good very good. Sir हमें ऐसा लग रहा है कार्बोक्सिलिक एसिड तो होता है एसिड और अमोनिया होती है नेचर में बेस, तो पता है क्या हो जाएगा, ये एसिड जब यहां से H प्लस छोड़ेगा, देखिए यहां से H प्लस छोड़ेगा तो ये जो बेस है इस H प्लस को ले लेगा ठीक, इस H प्लस को ले लेगा तो क्या बनेगा देखो, C H three C O O, इस पे नेगेटिव आ जाएगा और एन एच थ्री में एक और एच जुड़ जाएगी तो क्या बन जाएगा ये एन एच फोर पॉजिटिव, मतलब बीच में बन जाएगा आपके पास साल्ट। क्या बन जाएगा बच्चे? सोल्ट बन जाएगा, ठीक है। चलो नहीं समझ में आया तो एक और रिएक्शन ले लेते हैं हमारे पास। ये लो, ये आपके पास है बेंजोइक एसिड और आप इसकी रिएक्शन किसके साथ कर रहे आ रहे हो? अमोनिया के साथ। तो देखिए अमोनिया क्या करेगा, इस H प्लस को ले लेगा यहां से, तो एन एच फोर पॉजिटिव बन जाएगा और सी ओ ओ नेगेटिव बन जाएगा। तो क्या बन जाएगा आपके पास यहां पर बेंजीन, बेंजीन के ऊपर सी ओ ओ नेगेटिव और एन एच फोर पॉजिटिव बन जाएगा। क्लियर है? लेकिन जब आप इसको थोड़ा सा हीट करते हो, यहां पर थोड़ा सा क्या करते हो बच्चे, हीट, फर्दर आप इसको क्या करते हो, हीट, तो पानी बाहर हो जाता है यहां से अपने आप। क्या बाहर हो जाता है? पानी। यहां से भी कौन चला जाएगा बच्चे? पानी। सर पानी कहां से जाएगा? देखो कहां से जाएगा, इसमें से पानी माइनस करना है बस आपको। अब क्या है, फाइनल प्रोडक्ट आ जाएगा आपका। देखिए C H three as it is, C O as it is, देखो C O as it is, एक ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन यहां से, देखो एक ऑक्सीजन यहां से, दो हाइड्रोजन यहां से, पानी बन गया, एक ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन। तो बोले ये ऑक्सीजन तो चली गई पानी बनाकर, कहां बनाकर? पानी बनाकर चली गई, और इसकी दो हाइड्रोजन चली गई तो यहां क्या बच गया? एन एच टू। देखिए चार हाइड्रोजन है ना, दो पानी के साथ चली गई तो क्या बच गया? एन एच टू। तो यहां बन गया बच्चे एन एच टू। कहने का मतलब अमाइड बनेगा आपके पास। क्या बनेगा? अमाइड। मतलब जब जब कार्बोक्सिलिक एसिड अमोनिया के साथ रिएक्ट करते हैं और आप उनको हीट करते हो तो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा अमाइड। क्या बनेगा? अमाइड। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। इसको भी गर्म करो फिर भाई, पानी को क्या कर दीजिए बाहर, पानी रे पानी तू चला गया बाहर, तो सी ओ आ गया, यहां से ऑक्सीजन और यहां से दो हाइड्रोजन, पानी बनाकर रफू चक्कर, तो यहां बच गया बच्चे एन एच टू। क्या बन गया है फिर से? अमाइड। क्या बन जाएगा फिर से? अमाइड। क्लियर है? हाँ जी सर ये तो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो रहा है भाई। क्या हो रहा है? Crystal clear. यदि क्रिस्टल क्लियर हो रहा है तो भाई कमेंट में जरूर बताएं कि जरा हमें क्रिस्टल क्लियर हो रहा है। चलिए फिर एक ऐसा एसिड ले लेता हूं मैं यहाँ पर, ये बेंजीन, यहाँ पर सी ओ ओ एच, यहाँ पर सी ओ ओ एच। क्या आप सोच सकते हो कि इसका क्या नाम था? Can you think about what was the name of this compound? Yes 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 yes, phthalic acid बच्चे, थैलिक एसिड था। तो ये भी अमोनिया के साथ रिएक्ट करेगा, अमोनिया के साथ, लेकिन अब की बार दो अमोनिया लोगे आप, क्योंकि एक अमोनिया तो जाएगी ऊपर और एक अमोनिया जाएगी नीचे। तो बताइए क्या बन जाएगा यहां पर? यहां पर बन जाएगा कुछ इस तरह का product, benzene as it is, सी ओ ओ नेगेटिव, देखिए ऊपर की तरह जैसे ऊपर बनाया है, C O O negative, N H four positive, N H four positive, ऐसा यहां बन जाएगा C O O negative, C O O negative, N H four positive, N H four positive. अब और भी आप क्या कर, इनको अब क्या करोगे आप हीट, क्या करोगे इसको अब आप हीट। तो बताइए यहां से भी पानी, यहां से भी पानी, दो पानी भाग जाएंगे यहां से, क्या भाग जाएंगे यहां से दो पानी, तो क्या बन जाएगा आपके पास benzene, this is benzene, C O N H two, मतलब ऊपर भी अमाइड बन जाएगा, देखो अमाइड, और नीचे बच्चे सी ओ एन एच टू, यहां पर भी क्या बन जाएगा अमाइड। लेकिन ये देखा गया जब ये थैलीमाइड बनता, ये, ये बनता है हमारे पास बेंजीन वन टू डाइकार्बोक्सामाइड, इसको जब आप और भी ज्यादा हीट करते हो, और भी ज्यादा हीट, बड़ा इंटरेस्टिंग बात है यहां पर, पता क्या हो जाता है, यहां पे दो हाइड्रोजन है ना, इनमें से एक हाइड्रोजन इसके साथ मिल जाती है और अमोनिया बना लेती है, देखो अमोनिया, और यहां से अमोनिया गैस रफू चक्कर भाग जाती है। कौन भाग जाती है बच्चे? अमोनिया गैस। तो सर बचेगा क्या यदि यहां से कौन सी गैस भाग जाएगी? अमोनिया। तो देखिए क्या बचेगा, देखो बेंजीन एज इट इज रहेगा, बेंजीन एज इट इज रहेगा, C double bond O, C double bond O, नीचे भी सी डबल बॉन्ड ओ, नीचे भी सी डबल बॉन्ड ओ। यहां पर देखो ये बॉन्ड, ये तो भाग गई, ये भी भाग गई, तो किसका बॉन्ड किसके साथ बन जाएगा? एनएच के साथ, तो इसका बॉन्ड बन जाएगा एनएच के साथ। इसको क्या बोला जाता है, कैन यू गेस, क्या बोलेंगे इसको? थैलीमाइड बच्चे, क्या बोलेंगे इसको? थैलीमाइड बोलते हैं। इंपॉर्टेंट रिएक्शन है भाई, कन्वर्जन में कभी ना कभी पूछी जाएगी, कन्वर्जन में आपसे कभी ना कभी पूछी जाएगी। क्या है आपके पास है बच्चे, थैलिक एसिड अमोनिया के साथ रिएक्ट करेगा तो ये सोल्ट बना लेगा, फिर आप उसको हीट करोगे तो यहां से वाटर लॉस करेगा तो ये दो, दो जगह पे अमाइड आ जाएंगे। अब दो जगह पे अमाइड आने पर फिर से हीट करोगे तो दोनों जगह से अमोनिया रिलीज हो जाएगी, माइनस अमोनिया भाग जाएगी और क्या बन जाएगा आपके पास? थैलीमाइड बन जाएगा। क्लियर है? हाँ जी सर, ये रिएक्शन बिल्कुल क्लियर है। तो चलिए भाई, अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा तो हमारे पास फाइनली क्या बन रहा है यहाँ पर बच्चे? अमाइड बन रहा है। क्या बन रहा है? अमाइड। क्लियर है? हाँ जी सर क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ। भाई आपको यदि अच्छे से क्लियर हो रहा है तो कमेंट में हमें जरूर बताएं, ताकि हमें इस बात से मोटिवेशन मिलता रहे कि भाई हाँ बच्चे हमारी चीजों को ग्रैब कर पा रहे हैं, तो, तो भाई पढ़ाने का फायदा है, अदरवाइज क्या पढ़ाने का फायदा है। ठीक है, बकवास नहीं करी जाएगी चैनल पे बिल्कुल भी एक परसेंट भी, यहाँ पर सीधा आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट रिएक्शन बढ़ते हैं भाई, soda lime decarboxylation reaction. Soda lime decarboxylation, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। आप यहां से देखिए नाम से सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या है, एक बार समझने की कोशिश करिए अपने आप से, फिर मैं बताता हूं आपको कि इस रिएक्शन का यहां पर मतलब और मोटिव और आप क्या, क्या फायदा है इस रिएक्शन को करने में, what is your benefit in doing this reaction. देखिए सोडा का मतलब होता है बच्चे यहां पर NaOH, कास्टिक सोडा जिसको बोलते हैं। लाइम का मतलब होता है बच्चे चूना, CaO, चूना। जब आप सोडा और लाइम को किसमें डालते हो, कार्बोक्सिलिक एसिड में, किसमें डालते हो, कार्बोक्सिलिक एसिड में, तो पता है क्या हो जाता है, बता दूं पक्का, एक, एक चुटकी में बता दूं, बिल्कुल लाइन में, एक लाइन में, तो देखो बिल्कुल बता दें। चलो इस लाइम को बाद में डालेंगे एक बार, हम इस लाइम को बाद में डालेंगे। पहले क्या लो आप, कार्बोक्सिलिक एसिड लो, एक ले लिया, हाँ जी सर, उसमें पहले सोडा डालो NaOH, तो क्या बनेगा पहले तो ये बताओ, ये एसिड ये बेस तो सोल्ट बनेगा, तो बन गया C H three C O O N A, बन गया सोल्ट। अब इसमें दोबारा से यही बेस डालो NaOH, और अब बुलाकर लेकर आओ सोडा को, तो पता है यहां से क्या हो जाएगा बच्चे, N A two C O three निकल जाएगा यहां से। देखो N A two C O three, देखिए ये, ये N A two C O O three, तो क्या निकल गया यहां से N A two C O three. बच क्या गया सर, देखो यहां पर सी एच थ्री और यहां पर एक एच बची हुई है, तो मीथेन बच गया बच्चे, क्या बच गया है, मीथेन। बस ये आंसर है, methane, methane is the important answer. तो इसका मतलब देखिए सोडा लाइम का मतलब है आप सोडा यूज करेंगे और लाइम यूज करेंगे। डी का मतलब होता है बच्चे हटना, डी का मतलब हटना, कार्बोक्सी मतलब CO2 का, देखो इसमें से CO2 हट गई या नहीं हट गई, देखो इसमें से CO2 हट गई, देखो CO2 हट गई तो सी एच थ्री एच बच गया, सी एच थ्री एच मतलब मीथेन। क्लियर है? हाँ जी सर। चलो एक और देखते हैं एक बार, C H three C H two C O O H, ठीक है, प्लस में क्या आएगा एन ए ओ एच, तो पहले क्या बनेगा, एच की जगह क्या लग जाएगा एन ए, तो क्या बन जाएगा C H three C H two C O O N A. फिर आप दोबारा से इसमें क्या डाल दोगे एन ए ओ एच, किसके साथ बच्चे सी ए ओ के साथ, तो बताइए क्या हो जाएगा N A two C O three बना दो यहां से, N A two C O three बन गया। ये एच कहां लग जाएगी बच्चे यहां पर, तो क्या बन जाएगा इथेन, और प्लस में बन जाएगा N A two C O three. Clear है? तो बताओ डायरेक्ट प्रोडक्ट बताओ ना, सोडा मतलब सोडा, लाइम मतलब लाइम, डी कार्बोक्सी मतलब सी ओ टू को हटा दो, देखो ये रही सी ओ टू हटा दो, C H three C H two पे एच लगा दो, तो C H three C H three बन गया। सर बिल्कुल हलवा हो गई सर चीजें बिल्कुल। ये लो सी ओ ओ एच पेपर में आ गया N A O H C A O find A, बताइए भैया ये क्या बनेगा? कुछ भी नहीं करना, ये सी ओ ओ, सी ओ टू को हटा दो बस, यहाँ से ये हट गई सी ओ टू, एच ऊपर लग जाएगी तो इसका मतलब बेंजीन आंसर आ जाएगा भाई। क्या आ जाएगा भाई यहाँ से? बेंजीन आंसर। तो सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब आपको समझ में आना चाहिए कि डी कार्बोक्सी का मतलब है कार्बोक्सी मतलब सी ओ टू को हटा देना। अब इस रिएक्शन के बारे में एक पॉइंट लिखिए, इस रिएक्शन में एक कार्बन घट जाता है, एक कार्बन घट जाता है। देखो इस कार्बोक्सिलिक एसिड में कितने कार्बन थे? दो, लेकिन इस प्रोडक्ट में कितने कार्बन है? एक। यहां कितने कार्बन थे? तीन, लेकिन यहां कितने कार्बन है? दो। यहां कितने कार्बन थे? सी ओ एच था ना यहां पर, और अब क्या बन जाएगा यहां पर? बेंजीन। तो बोलिए एक कार्बन घट गया नहीं घट गया? तो इसका मतलब सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन में हमारे पास एक कार्बन क्या हो जाएगा? घट जाएगा। Let's proceed to next reaction. तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ, और वो है हमारे पास reaction with red phosphorus and H I के साथ रिएक्शन। ठीक है, हमेशा याद रखिए रेड फॉस्फोरस एच आई हमेशा क्या करवाएगा? रिडक्शन। रिडक्शन का मतलब ऑक्सीजन हटाएगा, बस ये कहने का मतलब ये है। ठीक, तो देखो C H three C O O H आपके पास है, इसमें आपने क्या डाल दिया बच्चे? एच आई किसके साथ? रेड फॉस्फोरस के साथ, और कर दिया इसको गर्म, हीट। तो कुछ नहीं करना है आपको, रिडक्शन करवाएगा ना। तो देखो कितने कार्बन इसमें? दो कार्बन है। देखो कुछ नहीं करना, दो कार्बन तो लिख दो आराम से, दो कार्बन, सब कुछ उड़ा दो, बस हाइड्रोजन लगा दो इन कार्बन पे और कुछ नहीं करना। ये लो बस आंसर आ गया भाई, ज्यादा तकलीफबाजी लेनी नहीं है आपको। ठीक है, क्या निकलेगा प्लस में? आयोडीन गैस निकलेगी, प्लस में क्या बनेगा? पानी। <coughs> बोलो इसको एच मिलती रहेगी, यहां से ओ एच और एच ये पानी बनाकर बाहर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। C H three C H two C O O H plus में H I in the presence of red phosphorus heat करेंगे। तो क्या करना है, सुन लो बात ध्यान से। यहाँ कितने कार्बन है? एक दो तीन, एक दो तीन, बस कुछ देखो ही मत, सोचो ही मत। रेड फॉस्फोरस एच आई आ गया, यहां पर भी हाइड्रोजन, यहां पर भी हाइड्रोजन, यहां पर भी हाइड्रोजन, बस। मतलब यहां पर क्या मिलेंगे आपको प्रोडक्ट में? एल्केन्स। क्या मिलेंगे? एल्केन। देखो यहां पर इथेनोइक एसिड था तो इथेन आ गई, यहां प्रोपेनोइक एसिड था तो प्रोपेनो, प्रोपेन आ गई, है ना। प्लस में क्या निकल जाएगी? आयोडीन। प्लस में क्या निकल जाएगा बच्चे? एच टू ओ। क्या निकल जाएगा प्लस में? एच टू ओ। और ले लो C H three C H two C H two C O O H plus में H I with red phosphorus heat. तो भैया यहां क्या आंसर आएगा ये आप मेरे को कहां बताने वाले हैं अब कमेंट में। ठीक, मैं देखूंगा भाई, आपको यदि समझ में आ गया तो आप जरूर कमेंट करेंगे, अदरवाइज आप कमेंट नहीं करने वाले हैं। ठीक है, तो आपका यदि कमेंट आता तो मैं समझूंगा कि भैया हाँ बच्चों को समझ में आ रहा है हमारी चीजें।
तो चलिए नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं और वो है हमारे पास that reaction is Hunsdiecker reaction. कौन सी है बच्चे? Hunsdiecker reaction. Let's proceed to Hunsdiecker reaction. Hunsdiecker, देखिए इसकी ट्रिक बताता हूं मैं आपको। हंस ये बरो, हंस बरो, हंस बरो, तेरी चांदी हुई है, तेरी चांदी हुई है। इसकी मैं ट्रिक बता रहा हूं भाई आपको। हंस बरो तेरी चांदी हुई है, ठीक है। सोचिए एक बार ये ट्रिक किस तरह से अप्लाई होगी कि हंस बरो <clears throat> तेरी चांदी हुई है। लेट अस सी, देखो हंस का मतलब है बच्चे हंसडीकर रिएक्शन, ब्रो का मतलब है आपको यहां पर ब्रोमीन लेनी पड़ेगी बच्चे। क्या लेनी पड़ेगी? ब्रोमीन। चांदी का मतलब है बच्चे सिल्वर, सिल्वर सोल्ट लेना पड़ेगा आपको। क्या लेना पड़ेगा? सिल्वर सोल्ट। मतलब ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, देखो C H three C O O H, इसका सिल्वर सोल्ट ले लो आप। सोल्ट कैसे बनता था बताओ? हाइड्रोजन हटा देता था मैं यहां पर और यहां सोडियम लगा दूं तो ये सोल्ट बन जाता था, लेकिन ये तो सोडियम लगाइए तो सोडियम का सोल्ट है ना ये, लेकिन आपको तो सिल्वर का सोल्ट लेना है। तो इस एन की जगह आप क्या लगाओगे? एजी, और इसके साथ रिएक्शन करवा दोगे B R two C C L four डाल दोगे यहां पर। क्या डाल देंगे आप यहां पर बच्चे? B R two C C L four. देखिए फिर भी ट्रिक से याद करने की कोशिश करिए। हंस का मतलब है हंसडीकर रिएक्शन, ब्रो का मतलब है ब्रोमीन लेना पड़ेगा, स्पेसिफिकली ब्रोमीन लेनी पड़ेगी, मतलब यहां पर स्पेशल है कि आपको ब्रोमीन ही लेनी पड़ेगी। क्या लेनी पड़ेगी बच्चे यहां पर आपको? ब्रोमीन। चांदी का मतलब है सिल्वर सोल्ट लेना पड़ेगा, मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड में हाइड्रोजन की जगह सिल्वर लगाना पड़ेगा। अब इसके प्रोडक्ट बत-, बत-, बनाने हैं आपको, क्या बनाने हैं? प्रोडक्ट। अब इसमें बी आर को खोल दूं एक बार, बी आर को मैंने ऐसे करके क्या कर दिया है, खोल दिया है। <clears throat> यहां से ए जी बी आर चला गया बाहर, क्या चला गया है? ए जी बी आर प्लस यहां से सी ओ टू चली गई है बाहर, सी ओ टू, और सी एच थ्री पे क्या लग जाएगा बच्चे? बी आर लग जाएगा। सी एच थ्री पे क्या लग जाएगा बच्चे? बी आर। क्या जाएगा सी एच थ्री पे? B R. क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। चलिए एक और रिएक्शन ले लेते हैं। C H three C H two C O O A G, चांदी का सोल्ट ले लिया, यहां क्या डाल दूंगा मैं? Bromine with C C L four. तो यहां से क्या भाग जाएगा भाई? ए जी बी आर. तो क्या भाग गया यहां से? A G B R. C O two चली गई, सी ओ टू चली गई, क्या चले गए C O two, C H three C H two पे क्या लग जाएगा? बी आर, तो आ जाएगा answer C H three C H two पे बी आर। मतलब इस रिएक्शन के जो प्रोडक्ट होंगे वो क्या होंगे? एल्काइल ब्रोमाइड, एल्काइल ब्रोमाइड मतलब कार्बन चेन के साथ ब्रोमीन लगेगा और एक कार्बन घटेगा, ये भी लिख लीजिए, एक कार्बन घटेगा। देखो यहां तो एक दो तीन कार्बन है, यहां पर दो कार्बन है, यहां पर एक दो कार्बन है, यहां पर एक कार्बन है। तो एरोमेटिक हंसडीकर रिएक्शन भी होती है भाई। आप यहां पर बेंजोइक एसिड वाला सोल्ट ले लो, ये लो बेंजोइक एसिड का सिल्वर के साथ क्या ले लिया मैंने? सोल्ट। अगेन यहां पर भी क्या डाल दी बच्चे? बी आर टू, किसके साथ? सी सी एल फोर के साथ। तो क्या निकल गया यहां से? ए जी बी आर <clears throat> लिख लेंगे। क्या निकल जाएगी? सी ओ टू लिख लेंगे। और बेंजीन पे क्या लग जाएगा बच्चे? ब्रोमोबेंजीन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ब्रोमोबेंजीन। ये कौन सी रिएक्शन है हमारे पास? हंसडीकर रिएक्शन है। तो आई होप आपको हंसडीकर रिएक्शन भी अच्छे से क्लियर है। तो चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ प्रोसीड करें, तो वो है Hell Volhard Zelinsky reaction, H V Z reaction. बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, मैं यहाँ पर स्टार लगा दे रहा हूं इसके ऊपर, इंपॉर्टेंट है। तो क्या है हेल वोल्हार्ड जेलिंस्की रिएक्शन? कि आपके पास कोई कार्बोक्सिलिक एसिड है C H three C O O H, जिसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है बच्चे? अल्फा हाइड्रोजन। कौन सी होती है सर अल्फा हाइड्रोजन? जो सी ओ ओ एच ग्रुप है उसे जो अगला कार्बन है ये अल्फा कार्बन होता है भाई, उससे अगला कार्बन होता है बीटा कार्बन। तो इस अल्फा कार्बन पे जो लगी हुई हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन, ये अल्फा हाइड्रोजन कहलाती है। तो जिस कार्बोक्सिलिक एसिड में अल्फा हाइड्रोजन इसमें है, देखो इससे नेक्स्ट कार्बन पे तीन हाइड्रोजन बिल्कुल है अल्फा हाइड्रोजन, उनकी रिएक्शन आप करवाएंगे हेलोजन के साथ। एक्स टू कोई भी हेलोजन हो सकती है, ये एक्स ब्रोमीन भी हो सकती है और क्लोरीन भी, कोई भी हेलोजन हो सकती है, ठीक है। <clears throat> तो मैं यहां पर क्लोरीन ले लूं, ठीक, क्या ले लेता हूं? क्लोरीन। किसके साथ हीट करेंगे आप? रेड फास्फोरस के साथ बच्चे। किसके साथ हीट करने वाले हैं यहां पर आप? रेड फास्फोरस के साथ हीट करोगे और फिर सेकंड स्टेप में क्या कर देंगे, इसकी हाइड्रोलिसिस, पानी डाल दोगे। तो देखो क्या प्रोडक्ट बनेगा। आपको करना क्या है वो देखिए, आपका मुद्दे की बात। आप यहां पर अल्फा एच को हटा दोगे, अल्फा एच को क्या कर दोगे? हटा दोगे, और उसकी जगह बच्चे हेलोजन लगा दोगे, हेलोजन लगा दोगे। नाम से सोचिए, हेल, हेल का मतलब हेलोजन, हेल का मतलब हेलोजन लगा दोगे। तो बोलिए मैं इसकी एक हाइड्रोजन हटाऊंगा बस, यहां पर मैं, मेरा तो एक हाइड्रोजन हटाने का मन कर रहा है, तो सी एच टू उसकी जगह एक हाइड्रोजन की जगह लगा दी मैंने क्लोरीन, और सी ओ ओ एच रहेगा बच्चे एज इट इज। तो यही रिएक्शन एच वी जेड है।
यही रिएक्शन क्या है बच्चे? एच वी जेड। चलिए एक और रिएक्शन ले लेते हैं। C H three C H two C O O H plus chlorine with red phosphorus, पानी। क्या है? पानी। तो अब की बार ये हाइड्रोजन नहीं हटाओगे आप, यहां से हटाओगे, यहां से, क्योंकि ये अल्फा हाइड्रोजन है। तो प्रोडक्ट आएगा बच्चे C H three C H C H, और उस एच की जगह क्या आ जाएगा? क्लोरीन, क्लोरीन, और C O H as it is. यदि आप और आगे करवाओगे इसको, मतलब दोबारा से फिर क्लोरीन डालोगे तो ये हाइड्रोजन भी हटा दोगे आप लास्ट में जाकर, तो बन जाएगा C H three C C L C L C O O H. मतलब आप आगे भी यदि इसी रिएक्शन को कंटिन्यू करते हो तो C L two red phosphorus. Clear है? तो बताइए क्या बेंजोइक एसिड में ये रिएक्शन होगी? बेंजोइक एसिड में तो आंसर आएगा नहीं। क्यों? क्योंकि इस कार्बन से नेक्स्ट कार्बन पे हाइड्रोजन है ही नहीं, तो नहीं होगी। अब यदि यहां पर आप ब्रोमीन लेते तो यहां ब्रोमीन लगा दोगे आप, उसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। तो यह है हमारे पास हेल वोल्हार्ड जेलिंस्की रिएक्शन। एक और रिएक्शन रहती है that is Kolbe's electrolytic reaction या कोलबेज इलेक्ट्रोलिसिस। वो आपको वही 12th क्लास में यदि आप हो तो आपको यहां पर करने की जरूरत नहीं है, आपके एग्जाम में ये बिल्कुल भी पूछे जाने के चांसेस नहीं है, 0% भी वो आपसे नहीं पूछी जाएगी। तो भाई मैं sorry for that reaction, Kolbe's electrolytic process के लिए मैं आपसे सॉरी मांग रहा हूं, तो वो रिएक्शन अब हम नहीं करेंगे। तो अब बढ़ते हैं एरोमेटिक रिएक्शंस की तरफ, बेंजोइक एसिड की। तो चलिए स्टूडेंट्स, कार्बोक्सिलिक एसिड की केमिकल प्रॉपर्टीज में बिल्कुल लास्ट में आ गए हैं हम, और इवन लास्ट केमिकल प्रॉपर्टीज ही हम अभी डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए आपको एक बार मैं बता दूं कि जो हमारे पास बेंजोइक एसिड होता है बच्चे, benzoic acid C double bond O O H, ये रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है। देखो यहां से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो ऑर्थो पे कौन सा चार्ज आ जाएगा बच्चे? पॉजिटिव। फिर इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो पैरा पे भी पॉजिटिव आ जाएगा, फिर इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो ऑर्थो पे भी पॉजिटिव आ जाएगा। इट मींस बेंजोइक एसिड क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है, इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप, तो वो इलेक्ट्रोफाइल के लिए मेटा डायरेक्टिंग होता है। कौन सा होता है? मेटा डायरेक्टिंग। मतलब यदि रिंग के ऊपर कार्बोक्सिलिक एसिड लगा हुआ है और कोई इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल मतलब जो इलेक्ट्रॉन पे अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफाइल होता है ये जो किस पे अटैक करेगा? इलेक्ट्रॉन पे अटैक करेगा, वो इलेक्ट्रोफाइल कहलाता है। अब बताइए यदि रिंग पे बेंजोइक एसिड लगा है और इलेक्ट्रोफाइल आ रहा है तो इलेक्ट्रोफाइल क्या ऑर्थो पोजीशन पे आएगा? बोलो इलेक्ट्रोफाइल ऑर्थो पे जाएगा? नहीं, ऑर्थो पे तो पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ तो नहीं जा सकता ये।
क्या इस ऑर्थो पे जाएगा? नहीं। क्या इस पैरा पे जाएगा? नहीं। तो कहाँ जाएगा? बोले मेटा पे जाएगा। तो इसका मतलब कार्बोक्सिलिक ग्रुप कैसा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है? मेटा। मेटा पे बुलाएगा ये किसी भी इलेक्ट्रोफाइल को। क्लियर है? हाँ जी सर, ये अच्छे से क्लियर है हमें। तो बोलिए यहाँ पर ब्रोमीन कहाँ लगेगी? मेटा पोजीशन पे। तो यहाँ आंसर आ जाएगा भाई ये बेंजीन, ये सी ओ ओ एच और मेटा पोजीशन पे लग जाएगी बच्चे ब्रोमीन। आंसर आ गया बस। <clears throat> Concentrated H N O three nitric acid, मतलब नाइट्रेशन होगी, नाइट्रेशन। और नाइट्रेशन में कौन सा ग्रुप अटैच होता है बच्चे? N O two group attach होता है। तो बताइए एन ओ टू ग्रुप कहाँ अटैच होगा? मेटा पोजीशन पे। तो ये सी ओ ओ एच और यहाँ मेटा पोजीशन पे लगा दिया एन ओ टू। क्लियर है? Concentrated H two S O four, इसका मतलब सल्फोनेशन होगी बच्चे। क्या होगी? <clears throat> सल्फोनेशन। और सल्फोनेशन में S O three H group जोड़ना होता है। तो कौन सी पोजीशन पे S O three H group जुड़ेगा बच्चे? आंसर आएगा मेटा पोजीशन पे S O three H group लगेगा। तो स्टूडेंट्स यहां पर chemical properties of carboxylic acid complete होती है। आई होप आपको कार्बोक्सिलिक एसिड की chemical properties, methods of preparation, physical properties अच्छे से क्लियर हुई हैं। तो लेट मी नो अस कि आपको ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा। कमेंट में जाइए और कमेंट में बताइए हमें कि how do you feel कि आपको कार्बोक्सिलिक एसिड वाला चैप्टर अब कैसा लग रहा है।